Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रहा है Uttar Pradesh cooperative sugar factory federation limited Lucknow, यानी कि उत्तर प्रदेश सहकारी चीनी मिल संघ लिमिटेड लखनऊ की तरफ से ये वैकेंसीज आ रहा है, जिसमें काफ़ी अच्छा सैलरी मिलने वाला साठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा। और इसमें अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, बीएससी, इंटरमीडिएट, मतलब कि ट्वेल्थ पास सभी स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इस समय हम उत्तर प्रदेश सहकारी चीनी मिल संघ लिमिटेड लखनऊ की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर आप रिक्रूटमेंट देख सकते हैं। यहाँ पर ये स्लाइडिंग करके जा रहा है, इसी में रिक्रूटमेंट के बारे में दिया गया है। तो इसी इसकी इसी पर क्लिक करके हम कंप्लीट जो नोटिफिकेशन है उसको डाउनलोड कर लेते हैं। इसके बाद बताते हैं कि इंपॉर्टेंट थिंग इसमें क्या दिया गया है। अब यहाँ पर हमने उस कंप्लीट pdf को डाउनलोड कर लिया। यहाँ पर देखिए दिया गया है कि समूह ख श्रेणी के पदों हेतु पदोन्नत नीति 2014 एवं सीधी भर्ती 2016 में निर्धारित की गई शैक्षिक योग्यता एवं अनुभव के अनुसार इसमें देखिए वैकेंसीज किसके किसके लिए हैं और कौन कौन सा पोस्ट है वो देख लेते हैं। तो देखिए इसमें सहायक अभियंता मैकेनिकल के लिए है। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो इसमें बीटेक चाहिए। मैकेनिकल में अगर आपने बीटेक किया है, साथ ही आपके पास दो वर्ष का अनुभव है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा जो जो वैकेंसी है वो है सहायक अभियंता विद्युत मतलब इलेक्ट्रिकल के लिए है। इसमें अगर आपने बीटेक किया है इलेक्ट्रिकल में और दो साल का अनुभव है आपके पास तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा जो वैकेंसी है वो है सहायक अभियंता इंस्ट्रूमेंटेशन में। अगर आपने बीटेक में इंस्ट्रूमेंटेशन में किया है और दो वर्ष का आपके पास अनुभव है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और फिर आसवनी केमिस्ट में की जो वैकेंसी है उसके लिए बीएससी मांगा गया है एवं डीआईएफएटी के साथ कम से कम दो वर्ष का अनुभव होना अनिवार्य है। तो गाइस यहाँ पर जो वैकेंसीज आई है, जो सभी वैकेंसी जो है अनुभव होना चाहिए आपके पास, मतलब कि एक्सपीरियंस या फिर एक्सपीरियंस किसी कंपनी में अगर काम किया आपके पास एक्सपीरियंस तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और बात करें अगर मैन्युफैक्चरिंग केमिस्ट की तो इसमें भी बीएससी मांगा गया है और दो साल का दो साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन का अनुभव होना अनिवार्य है। और लेखा अधिकारी मतलब अकाउंटेंट के लिए सीए सीए या फिर इंटरमीडिएट और इंटरमीडिएट तथा कम से कम चीनी मिल अथवा आसवनी में दो वर्ष के कार्य अनुभव अथवा कृषि संबंधित उद्योग में आवेदित समकक्ष पर पद पर चार वर्ष के कार्य का अनुभव होना। देखिए यहाँ पर जो वैकेंसी है इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है, इसीलिए सैलरी भी काफ़ी ज़्यादा है, आपको साठ हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी दिया जाएगा। और गन्ना अधिकारी के लिए जो है बीएससी अगर आपने किया है कृषि से तो आप और आपके पास दो वर्ष का अनुभव है तो आपको इस आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। अगर हम बात करें चयन हेतु आवेदन प्रक्रिया, इसके लिए जो नियम है वो यहाँ पर डिटेल में दिया गया है और इस pdf को टेलीग्राम पर भी सेंड कर देंगे, आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप इच्छुक अभ्यर्थी संबंधित अभिलेखों सहित निर्धारित आवेदन प्रपत्र पर ऑनलाइन आवेदन डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट ये वेबसाइट दिया गया है UP sugar fed dot O R G पर अपलोड करना होगा। और इसके बाद अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को नॉन रिफंडेबल आवेदन शुल्क यहाँ पर रखा गया है जो कि है इसमें देखिए साढ़े ढाई सौ रुपये है एवं समस्त श्रेणी के अभ्यर्थियों को रुपये पाँच सौ आर टी जी एस के माध्यम से उत्तर प्रदेश सहकारी चीनी मिल संघ लिमिटेड लखनऊ के पक्ष में जमा करना होगा। तो फीस जो है ऑफलाइन जमा होगा और जो आवेदन पत्र आपको भरना है वो ऑनलाइन ही भरना होगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर देखिए आर टी जी एस के माध्यम से धनराशि जमा करने हेतु खाता संख्या एवं बैंक संबंधी विवरण निम्नलिखित है। वीडियो के लास्ट में आपको बता देंगे कि आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। यहाँ पर जो आप ऑफलाइन फीस जमा करेंगे उसमें खाता धारक का नाम दिया गया है, बैंक का नाम, शाखा, खाता संख्या एवं I F C code भी दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो ये वैकेंसीज है ये आपको बता दें कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है, ये मतलब कि परमानेंट जॉब नहीं है। यहाँ पर देखिए उपरोक्त पदों पर नियोजन पूर्णतः अस्थायी एवं संविदा के आधार पर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है और जो कॉन्ट्रैक्ट है तीन साल के लिए होगा, तो काफ़ी ज़्यादा समय है इसमें। तीन साल के लिए अगर आपके पास जॉब नहीं है और आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इसमें देखिए लिखा गया है कि इस अवधि के अंदर प्रथम ग्यारह माह का संविदा काल पूर्ण हो जाने पर अगले ग्यारह माह के लिए तथा तत्पश्चात ग्यारह अथवा चौदह माह के लिए परफॉर्मेंस के आधार पर आगे बढ़ाई जाएगी, जिस पर अंतिम निर्णय संघ के प्रबंध निदेशक द्वारा लिया जाएगा। कहने मतलब अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा होता है तो आप तीन साल से अधिक भी इसमें काम कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए दिया गया है सहायक अभियंता, मैकेनिकल सहायक अभियंता, विद्युत इंस्ट्रूमेंटेशन, आधुनिक मतलब जितने भी वैकेंसीज निकली गई, जितने भी पोस्ट है उसमें अधिकतम आयु सीमा पैंतीस साल होगी। तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है पैंतीस साल है, जिसकी गणना है तो एक चार, जिसकी गणना एक चार दो हज़ार बाईस से की जाएगी। यहाँ पर देखिए बिल्कुल क्लियर शब्दों में लिखा गया है संविदा के आधार पर नियोजित किए गए उपरोक्त पदे हेतु कुल परिलब्धियाँ लगभग रुपये साठ हज़ार प्रतिमाह संहत वेतन पर होगी, जो विशेष योग्यता एवं विशेष उपयोगिता की दिशा में निगोशिएबल होगा। अब यहाँ पर देखिए जो बताया गया है कि अगर आप इसमें जॉब नहीं करना चाहते हैं, आपका हो जाता है सिलेक्शन, तो पंद्रह दिन का नोटिस आपको पंद्रह दिन पहले नोटिस जारी करना होगा, उसके बाद इसमें छोड़ सकते हैं। साथ ही जब आप इसमें ज्वाइनिंग कर लेंगे उसके बाद अगर छोड़ना चाहते हैं तो पहले आपका सिक्योरिटी के रूप में आपका एक एक, एक मंथ का जो सैलरी होगा उसको रख दिया जाएगा, उसको ले लिया जाएगा, बाद में आपको जब लास्ट में आपको दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर यही सब देखिए दिया गया है, पूरा डिटेल आप पढ़ सकते हैं। बाकी कैसे अप्लाई करना है इसका, इसका भी, इसके बारे में भी आपको हम बता देते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, जो कि डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक, इसी आवेदन करे पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप आवेदन करे पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा जो गाइडलाइन है यहाँ पर दे दिया गया है। रजिस्ट्रेशन करने से पूर्व दिशा निर्देश अवश्य पढ़ लें। आवेदन पत्र हेतु महत्व, रजिस्टर हेतु आवेदन पत्र, आवेदन पत्र का प्रिंट लेना है, नोडल अधिकारी संपर्क करें। तो यहाँ पर सारा डिटेल दिया गया है, इन पर क्लिक करके आप सब कुछ दे सकते हैं। और आवेदन करने के बाद आपके ईमेल पर मैसेज आ जाएगा कि आपने सक्सेसफुली अप्लाई कर दिया है। तो इस प्रकार से आपको आवेदन करना है। अगर आप आवेदन नहीं कर पाते हैं तो इसके लिए हम अलग से वीडियो बना देंगे। बाकी अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। इसी प्रकार से टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड सभी जॉब अपडेट पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।